और चलिए आप राहुल गंधी आ रहे हैं चलिए आपको सुनाते हैं राहुल गंधी क्या कुछ कह रहे हैं आप, MLA's, पाईयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत इतनी गर्मी में आप आए मेरी बात सुनने आए इसके लिए आप सब को दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद पिछले पाँच सालों से नरेंद्र मोदी जी हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री हैं और पंद्रा बीस सबसे अमीर लोगों की वो सरकार चला रहे हैं आए थे आप से वाइदा किया था पंद्रा लाक रुपए हर बैंक अकाउंट में डालूंगा दो करोड युवाओं को हर साल रोजगार दूंगा किसान को सही दाम दूंगा पात साल हो गए एक भी वाइदा पूरा नहीं हुआ उल्टा पंद्रा लोगों का उन्होंने पांच लाक पच्पन हजार करोड रुपए कर्जा माफ किया है और यहां आप जानते हैं जो पहले आपको मिलता था मन्रेगा मिलता था वो भी बीजेपी के लोगोंने बंद किया तो पिछले पांच सालों उन्होंने आपके साथ हिंदुस्तान के गरीब लोगों के साथ आदिवासियों के साथ कमजोर लोगों के साथ अन्याय किया है और आप कॉंग्रेस पार्टी आपको नियाय देना चाहती है जो पांच साल उन्होंने आपका नुक्सान किया जो पांच साल उन्होंने आपका नुक्सान किया उस बात को मैं इस टेट से पहचानता हूँ मैं आपको कहना चाहता हूँ कि मैं इस बात को मानता हूँ कि पिछले 5 सालों में सबसे जाधा नुकसान हिंदुस्तान के आदिववासियों का नरेंडर मोदी ने किया है और अगर 5 साल आपके साथ अन्याय हुआ है तो अगले पांच साल आपके साथ न्याय होना पड़ेगा जो आपके जेव में से चीना गया उससे जादा कॉंग्रेस पार्टी और मैं आपके जेव में डालेंगे अब मैं आपको बताता हूँ आपको बताता हूँ कैसे करा जाएगा नरेंद्र मोदी जी ने पंद्रा लाग की बात की किसी को नहीं दिया यहां कोई है जिसको पंद्रा लाग रुपे नरेंद्र मोदी ने दिया हो कोई है एक आदमी और अरत जिसको नरेंद्र मोदी ने दिया नहीं चोकिदार चोब है अब देखिए पांच महीने पहले और ये बात हमारे जो आदिवासी भाई बेहन है आपको बहुत अच्छी लगीगी पांच महीने पहले मैंने कॉंग्रेस पार्टी के एकॉनोमिस को बुलाया सीनियर नेताओं को बुलाया और उनसे कहा देखिए मैं एक काम करना चाहता हूँ मुझसे पूछते क्या काम करना चाहते हो मैंने कहा कि देखिए हिंदुस्तान में करोणों गरीब लोग हैं वो दिन भर काम करते हैं और देश की जो सरकार है वो उनकी मदद नहीं कर रही है मैं उनकी मदद करना चाहता हूँ नरेंद्र मोदी जी ने 15 लाग का जूट बोला मैं हर गरीब व्यक्ति के बैंक अकाउंट में पैसा डालना चाहता हूँ मैं हिंदुस्तान के आधिवासियों को मेसेज देना चाहता हूँ कि 2019 के बाद जो सरकार बनेगी वो आपकी सरकार होगी मैंने उनसे पूछा देके एक बात बताईए पता कीजिए नरेंद्र मोदी ने 15 लाग का जूट बोला मैं आपसे नमबर चाहता हूँ लंबा भाशन नहीं किताब नहीं एक नमबर उन्होंने मुझे से पूछा कौन सा नमबर मैंने उनसे बोला मुझे वो नमबर चाहिए जितना पैसा मैं हिंदुस्तान के हर गरीब व्यक्ति के बैंक अकाउंट में डाल पाऊं हर महीने जाईए काम कीजिए तीन चार महीने बाद आईए मेरे पास मुझे एक नमबर दे दीजिए मैं जनता को वो नमबर बताऊंगा और वो ही नमबर उतना पैसा उनके बैंक अकाउंट में हर साल डालूंगा कुछी दिन पहले मेरे पास आए मुझे कहते हैं नमबर मिल गया मैंने का बताईए क्या है 72,000 मैंने उच्चों पूछा 72,000 क्या 72,000 रुपए कितने दिन में कितने लोगों को मुझे कहते हैं राहुल जी हिंदुस्तान की सरकार साल के 72,000 रुपए 5 करोड परिवानों को दे सकती है आपको पहले मनरेगा के लिए पैसा मिलता था 100 दिन रुजगार 2019 के बाद चुनाओं के बाद आपको 150 दिन मिलेगा मगर आपको नियाए योजना से भी बिना कोई काम किये सीधा आपके बैंक अकाउंट में महीने का 6,000 रुपए साल का 72,000 रुपए 5 साल का 3,60,000 रुपए कॉंग्रिस पार्टी और मैं आपके बैंक अकाउंट में डालने वाले हैं आप सोचिए आप सोचिए नरेंद्र मोदी ने 15,000 रुपए की सचाई बता रहा हूं 25 करोड लोगों को 5 करोड परिवारों को 5 करोड परिवारों को 5 साल के अंदर 3,60,000 रुपए गैरंटी करके मैं बैंक अकाउंट पे डालने वाला हूं अच्छा यहां बहुत सारे पुर्श आये हैं महिलाएं भी आये हैं मुझसे गुस्सा मत होना पैसा महिलाओं के बैंक अकाउंट में जाने वाला है एतिहासिक निन्ने किसी भी देश ने किसी भी देश ने अपने हर गरीब व्यक्ति को बैंक अकाउंट में पैसा कभी नहीं दिया है पहली बार इतिहास में हिंदुस्तान की सरकार हिंदुस्तान के सब गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में सीधा पैसा डालने जा रही है क्यों डाल रही है मैं आपको बताऊंगा क्योंकि नरेंद्र मोदी ने सीधा अनिल अमबानी जैसे चोरों के बैंक अकाउंट में लाखों करोड रुपे डाला है मैं उनके बैंक अकाउंट से अनिल अमबानी के बैंक अकाउंट से पैसा निकाल कर सीधा आपके खाते में डालने जा रहा हूँ कुछ भी हो जाए मुझे कोई फरक नहीं पड़ता आप लोगों ने बहुत सहा है पिछले पांच सालों में आपने नोट बंदी देखी आपके जेब में से पैसा निकला गबबर सिंग टैक्स लागू हुआ आपके जेब में से पैसा निकला पूरा पूरा पैसा नरेंदर मोदी, चौकीदार ने, अनिलमानी, महुल चौकसी, नीरव मोदी, ललित मोदी, विजय मालिया के जेब में डाले भाईयों और बहनों सत्तर साल में पहली बार पंद्रा लोग हिंदुस्तान का एक लाख करोड रुपे चोरी करके भाग गए किसका पैसा था? आपका पैसा था हिंदुस्तान के आदिवासियों का पैसा था कमजोर लोगों का पैसा था किसानों का, मजदूरों का, छोटे दुकानदारों का पैसा था उन्होंने पांच साल न्याय किया अब मैं पांच साल न्याय करने वाला हूँ नरेंद्र मोधी सर्जिकल स्ट्राइक की बात करते हैं कॉंगरेस पार्टी गरीबी पे सर्जिकल स्ट्राइक करने जा रही है गरीबी को हिंदुस्तान से हम मिटाने वाले हैं किसान आये हैं उनसे भी थोड़ा कहता हूँ नरेंद्र मोदी जी ने आप से कहा था करजा माफ करेंगे उन्होंने आप से कहा था सही दाम दिलवाएंगे उन्होंने कहा था आपके खेट के पास फूड प्रोसेसिंग फैक्टरी लगाएंगे कर दिया काम करजा माफ किस ने किया आपका? कॉंग्रेस पार्टी ने करजा माफ किया यहाँ पे राजिस्तान में, मध्यप्रदेश में, 36 गड़ में चुना हो रहा था, मैंने साफ बोला देखिए कुछ भी हो जाए दस दिन के अंदर राजिस्तान, मध्यप्रदेश, 36 गड़ के किसानों का करजा माफ होगा दस दिन ने लगे, दो दिन के अंदर तीनों सरकारों ने सारे के सारे किसानों का करजा माफ करके दिखा दिया और नरेंद मोधी आते हैं, कहते हैं, पैसा कहां से आएगा? हमने दिखाया पैसा कहां से आएगा? नरेंद मोधी सुनना चाहते हैं, तो मैं बताता हूँ, ने लंबानी की जेब से आएगा? पिछले पांस सालों से पीए मोधी, सबसे पंदरा से बीज, जो सबसे अमीर लोग हैं, उनकी सरकार चला रहे हैं और साथ ही आपको बता दे कि पंदरा लाग पर भी घेरते हुए कहां कि हमारी सरकार आते ही बैतर हजार रुपे सालना हर गरीब को दे जाएंगे और साथ ही ये भी कहां पूरुशों से कि मुझसे नाराज मत होना क्योंकि ये पैसा महिलाओं के खाते में डाला जाएगा